आदुनिक भारत का इतियास क्योंकि आपको पताए सभी बरिच्शाओं के लिए मैप्पूर है आदुनिक भारत के इतियास का हम परचे से आखलन करेंगे आदुनिक भारती इतियास सब्द का तात्फर अठारवी सताब्धी के मद से लेकर बर्तमन समय तक के भारत के थियास से है मतलब 2024 तक इस और आंगे भी रहेगा जब तक ये दुनिया रहेगी फ्रत्फिरेगी तक चलिए पताते हैं इस अबदी में सबसे महत्पूर एतिहासी गटना है मोगल समराज का पतर भारत पर विटिस विजे 1857 के सामाजिक सुदा आंदोलन का विद्रो दो विश्विजुद और उनके सामाजिक आर्थिक प्रवाब अकाल राष्टबाद का उदे भारती सुतंतरता आंदोलन भ्यवाजन बामपंथी राजनीती का उदे भारत की संसदिय लोकतांत्रिक ववस्ता चुनाब, कुट निर्वे चांदोल, नहरू की भूमका वैस्वी करण के प्रवाब और आर्थिक नीदी में बदलाब तो यो हमने ये वर्ट्स बोले हैं दोस्तों अगर आप एस्पाइंड हैं UPSC के तो और अच्छी बात है अप नौट करते चले दोस्तों चले आंगे और समझाते हैं आद उने भारते इथियास का प्रारव अठारवी सताब्दी के मद्द में होता है इस काल की सबसे मेतबुड गटना मुगल समराज का पतन और भारत में योरोपिय प्रवेश भारत में आने वाले योरोपिय ब्यापारी पुर्तगाली थी कौन थे पुर्तगाली और उन्होंने गुवा में अपनी पहली कॉलनी बनाए हलाकि मुगल समराज जहांगे ने उनसे निवतने की कोशिक थी उन्हें आजिक रूप से निश्ट कर दिया मुगल समराज के पतन के साथ कई अन योरोपिय कंपनी भारत बाजार पर करना सुल कर दिया लेकिन बाद में मुगल वार्साथ परुक्षियर के फरमान से विटिश इस्ट निया कंपनी को मुगल समराज के अंदर सतंत रूप से व्यापार करने का दिकार पाफ होगा समय के साथ विटिश इस्ट इंडिया कंपनी ने सक्ता हासिल कर ली और 1707 में प्लासी की लड़ाई और 1764 में बुक्सा की लड़ाई में अपने जीत के बाद इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत का उपनिवेश पना लिया अबन विस्टी करड़ के बाद ये ये लोगों ने ये ये इरोपी सिच्चा का विस्तार करने के लिए इस्कूल और कोलेज की स्थाफने की पस्थमी सिच्चा के उदे ने भारत में एक सामाज़िक सोधार अंदलन को जर्म दिया जो महिलाओं के अधिकारों चाती आधारित भेदभाव के उनमूलन तरक संगत और बैग्जानी क्यान के परशाज आधी को प्रात मिक्ता देता है विटिस इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत का एक गवणनार जर्नल लुक्त किया था जो कानून में कानून विवस्ता बनाय रखने का काम सोपा गया भारत की ये सभी गवणनार जर्नल भारती संसादनों के सोशल और अपने दमन कारी निथियों के लिए कुक्यात थे उनमें से सबसे क्या था लौड डल होजी जिसके विटिस सामराज की विस्तार की निथि से देशी राजगानों में बहुत ज़्यादा गुसा था साथ ही उन्हें की सोशल कारी निथियों ने कई देश और राज्यों को लगवा एक तरह से बरवाद करके रख दिया था उनकी यार्थिक इसलिक जिसे कई लोग मुस्कित से जीवित रह सके इस सारे दमन और सोशल के करार ठारा सु स्थानों का विद्र हुगा यह एक सथस्तर विद्रों थैं जिससे अक्सा सुतंत्रता का पहला जुद मना जाता है हलाकि इस विद्रों को बेहरी में से दवा दिया गया इसके कई नेताओं को मार डाला गया और अंति मुगल समराठ बादूर सा जपर को रंगुन में निवर्ष्ट कर दिया गया उनकी बहुत ज़्यादा गुरी हलत कर दी इस विद्रों के बाद अंग्रेजी समागरी रानी विक्तूरिया को भारत की समागरी और शाशक गुर्सित किया गया लेकिन 1897 के बिक्तूरों का पुबाब लंबे समय तक रहा इसने 1885 में भारती राज्टी कांगरेज की स्थापना मदद की जिसे भारत का पहला और चारिज राजनीतिक एक करण माना जाता और भारतीयों और बिटिस साच के 20 मदस्त के रूप में कान किया इस प्रकार भारत में सब से पहले राजनीतिक पांदूलों में से कुछ थे तो बिटिस अधिकारियों के अत्या कर दी गई जब उन्नमूलन के नाम पर आम लोगों पर अत्याचानों की एक स्रकला सुली की ये बारती उपमाधिप में पहली राजनीतिक अत्या थी कांगरेज की राजनीतिक गथविदियों के पहले जोग में नरम पंतियों का वर्चसफ था जो बिटिस उदारता में विस्वास उनकी उदार वादी राजनीति ने बहुत से लोगों को निरास किया और इससे अधिक उगववादी और कंटरपती राजनीतिका जनम होगा व भारती रानीति में मात्मा गांदी का उदे इस समय की सबसे उलेखनी गठनाओं में से एक उन्होंने पहली बार खिलापत आंदुलन में भाग लिया जब प्रथम विश्विविद्र के बाद ओटोमन समराज अंग्रेजियों के हाथों हारा गया था यह अंदुलन चंपरण स सब्सक्राइब और खेड़ा सब्सक्राइब के पहले हुआ वर्स 1929 को रोलेक्ट एक्ट नामक एकत्याचारी दमनकारी अधनियम की सुरुगात के रूप में चिनित किया गयता है जिसने विटिस पुलीस को के बसंदे के आधार पर किसी को भी रियासत में लेने का दिकार जब लोग सांती पूर्वक ब्रोध कर रहे थे और जलिया वाग नामक पाक एक गार्टन था पार्क था एकरत हुए थे उसमें तो बिटिस पुलीस ने उन पर गोलियां चलवा दी जिसमें अजहार प्रदाशनकारी मार गए थी इसने भारती क्रांदिकारी अंदरल को बढ रहे थे का उदे भी हो गया था इस बार डॉक्टर भीमरा अंबेट करके रार्णिती में बड़ी भूली का भाई गई थी केंद्री और प्रांती विधान मनलम में चुनाब उगा उनिस सो ब्यालिस में बहरा छोड़ आंदोला दुती विस्वियूते के पहलने के बाद भा भारती रार्णिती के इस यूग को एक अखिल भारती नेता के रूप में सुबाशन भोस के उदेंसे चिनित किया गया उन्होंने आई एन ए की स्थापना की विदेशी साहिताली और संस्थ संग्रिस के मादिम से भारत को आजात कराने के प्रयास किया हलाकि उनकी प्रयास सफल रहे लेकिन उन्होंने लंब समय तक प्रभाव छोड़ा और भारत के नोसेनिक जित्रों का प्रभाईत किया उन्हें लेकिन सामतादाईक और तच्छडपंती राजनीती के बढ़ने के कर्ड आजाजित से पहले देश दोस्तों में बढ़ गया भारती दियास के उत्र था कम से कम हामारी की प्रभाव निस्कर समलू समझेंगे भारत के मदकाल इतियास की विसेस्ता मुक्रूब से दिल्ली संतलत वेविन राजबंस, मुगल शाष्टन, उत्तर पर्शिम भारत में राजपूत, सासन, दच्छड भारत में विजनेगर का उदे और मराटा भारती इतियास संस्किती और राशत में बहुत समरद है, चलिए और समझेंगे, 1949-1947 की प्रमुगटना क्या थी उनके बारे में देखते हैं, उनको नौट करते हैं चलिए दोस्तों, राश्टी आंदोलन का उदे होगा, विसेस रूप से भारत छोड़ो आंदोलन, अगस् आंति, व्यक्ति गद सत्तर ग्राय, साम्प्रदाइक राजीती का विकास, किशान आंदोलन और लोगों का संगरस, क्रिप्स मिशन, बैवल योजना, स्वाशन वोस और आईयने का उदे, केमनेट युशन का आगमा, ब्रति विश्वियुत के वाद, राश्टबादी आंग युटा, ऍस work, युटा, प्रति, युटा, फट किशान तर आंगरस, कि वीद्वियुन, ब iç में तर तर आउके पास, क्रिप्सować, क्रिप्स है राजीने हिले का उन्बद हैंगल, शी का राजdoors, कर tienes इंटis, कि रोगर भक्वर किशति, यूर का तर आपकरे साह करिएंगान का झाल झाल